दोस्तो अगर आपके पास भी SBI कार्ड है और एक लाख रुपे का माइल स्टोन आप पूरा गड़ चुके हैं और SBI ने आपको यात्रा का गिफ्ट और दिया है तो दोस्तो धबराने की जरूत नहीं है क्योंकि मैं हूँ यानि कि मैं आपको बताऊंगा कि SBI कार्ड से कैसे आप यात्रा का जो गिफ्ट कूपन है यानि कि माइल स्टोन गिफ्ट कूपन है वो कैसे रिडिम करना है चलिए शुरू करना दोस्तो से पहले आपको ये मैसेज मेल पे या मैसेज पे आपको सर्च करना है और वहाँ पर आप देखेंगे कि SBI की साइट से एक मैसेज या मेल आया हुआ है जिसमें आपको SBI की साइट से यात्रा का दो हजार रुपे का गिफ्ट आउचर मिलता है फिर आपको यात्रा एप्लिकेशन को डाउनलोड करना है और यात्रा एप्लिकेशन अगर आपके पास डाउनलोड नहीं है तो आप Google स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं मैंने ये डाउनलोड किया हुआ है तो मैंने ये उपन कर लिया है इसमें मैंने होटल वाला ओप्शन को चूज किया है और इसमें आप कोई सा भी एप्लिके तो जब मैंने पूरा complete किया तो ये लगबग इसका rate काफी उपर आ रहा है अभी 3-1-2-0 आ रहा है इसमें मुझे कोई और promo code यूज नहीं करना है यहाँ पे promo code वो ही यूज करना है जो SBI ने यात्रा application के लिए दिया है यहाँ 2,000 रुपे का तो यह देखे यह जैसे ही मैंने इस code को यूज किया तो मेरा यह पैसा कम हो गया यानि कि अब मुझे 13-21 रुपीज आप देने है तो दोस्तो देखे कितना easy है यहाँ पे आप trans conditions भी बढ़ सकते हैं कि अगर आपको cancellation भी करना है तो cancellation करके आपका कितने दिन पहले अगर cancel करते हैं तो आपको कितने percent ही charge देना होगा तो इस तरह से आप अपना जो booking है वो आप यहाँ पर कर सकते हैं यात्रा gift voucher से तो यहाँ पर आप अपना नाम और उपनाम यानिके sunday में आप देंगे और अपना number वगेरा सब डालने के बाद यहाँ पर जो आगे payment process है वो आप अपने card paytm या upi जिससे भी आप करना चाहें वालेट से करना चाहें तो उस तरह से आप कर सकते हैं तो इस तरह से जब आप इस process को करेंगे तो आपकी booking दोस्तों कैसी लगी आपको यह वीडियो comments करके जरूर बताएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like और share और comments जरूर कीजेगा